फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे राजस्थान के प्रसिद्ध मस्जिद, मकबरे, दरगाह, मीनारें, इन सब की। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें 200 क्वेश्चंस थे, वो राजस्थान के मंदिरों पे थे, प्रसिद्ध मंदिरों पे, और आज हम मस्जिद मकबरों की बात करेंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सूफी संत मीठे शाह की दरगाह स्थित है। तो सूफी संत जो मीठे शाह हैं उनकी दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो सूफी सूफी संत मीठे शाह की दरगाह, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, होप आपको पता होगा। तो ये है गागरोन में, थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, असंगत युग्म है, अमीर अली शाह पीर की मस्जिद दूदू अजमेर, ये, ये अमीर अली शाह पीर की मस्जिद दूदू जयपुर में ही है। और बाड़िया दरगाह सवाई भोज आसिंद भीलवाड़ा, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। मेड़ता मस्जिद मेड़ता नागौर में, ये भी बिल्कुल सही है। जामा मस्जिद, जामा मस्जिद वैसे तो दिल्ली में है, लेकिन अगर हम राजस्थान की बात करें तो जैसे भरतपुर में भी है, जयपुर में भी है, तो मोस्टली लेकिन वैसे तो जयपुर ही बताया जाता है। जैसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए, बाकी ऑप्शन से आप कर सकते हो क्योंकि उसमें सबका नाम नहीं होगा, भरतपुर जयपुर सब कुछ नहीं होगा, तो जैसा कि क्वेश्चन आए उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। तो वैसे जामा मस्जिद कई जगह पे है। अजमेर स्थित ख्वाजा साहब की दरगाह में स्थित छोटी देग किस मुगल सम्राट द्वारा भेंट की गई? अब अजमेर स्थित ख्वाजा साहब की दरगाह में जो छोटी देग है वो किसने, कौन से मुगल सम्राट ने भेंट की है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे दो क्वेश्चन बनते हैं, छोटी देग है तो बड़ी देग भी है, तो छोटी देग किसने गिफ्ट की थी, मतलब किसने भेंट की थी, और बड़ी देग किसने भेंट की थी? तो सबसे पहले अगर हम ये बात करें ख्वाजा साहब की दरगाह की, तो ख्वाजा साहब की दरगाह जो अजमेर में है ये बहुत ही प्रसिद्ध है। इसकी वजह से अजमेर को भारत का मक्का कहा जाता है, क्योंकि मक्का के बाद में सबसे ज़्यादा जो श्रद्धालु हैं वो यहाँ पे आते हैं। और यहाँ पे जो छोटी देग है वो जहांगीर ने भेंट की थी, और जहांगीर ने कब भेंट की थी? 1613 ईस्वी में। और बड़ी देग की बात करें तो वो इनके पिता अकबर ने भेंट की थी, बड़ी देग जो है, तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। और उन्होंने 1567 में बड़ी देग भेंट की थी अकबर ने। हजरत शक्कर पीर बाबा की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो हजरत शक्कर पीर बाबा की जो दरगाह है वो नरड़ झुंझुनू में है, जिसको हम नरड़ के पीर के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पर जाने के बाद में मतलब कई मानसिक रोगी भी आते हैं यहाँ पर ठीक होने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक आयताकार ऐसे बनाया हुआ है एक स्थान जिसपे जिसमें मिट्टी है, और उस मिट्टी को रगड़ने के बाद में जो मानसिक रोगी होते हैं वो भी ठीक हो जाते हैं।
किस दरगाह परिसर में घोड़े की मज़ार है? तो घोड़े की मज़ार सिर्फ यही है और यहाँ पर चने की दाल चढ़ाने वालों की मनोकामना जो है वो अवश्य पूर्ण होती है। तो किस दरगाह में छोटे सॉरी किस दरगाह में घोड़े की मज़ार है? तो घोड़े की जो मज़ार है वो मीरान साहब की दरगाह में है और मीरान साहब की दरगाह जो है वो कहाँ है? तारागढ़ अजमेर में। ये दुर्ग है और मीरान साहब के जो प्रिय घोड़े थे उनकी घोड़े की मज़ार बनी हुई है इन्हीं के बगल में और यहाँ पर चने की दाल चढ़ाने वालों की मनोकामना पूर्ण होती है। तोपखाना मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो तोपखाना मस्जिद जो है ये जालोर में स्थित है। उस स्मारक का नाम बताइए जिसमें ग्यारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में सुल्तान गोरी ने एक मस्जिद में परिवर्तित करवाया था। मतलब वो कौन सी जगह है जिसको मस्जिद में परिवर्तित करवाया था? मतलब पहले वहाँ पे मस्जिद नहीं थी, पहले वहाँ पे संस्कृत पाठशाला थी और बाद में ग्यारह सौ अट्ठानवे में सुल्तान गोरी ने वहाँ पे एक मस्जिद में परिवर्तित करवाया था उस संस्कृत पाठशाला को। तो वो कौन सी है? तो वो है ढाई दिन का झोंपड़ा। फतेहपुर सीकरी आगरा में स्थित प्रसिद्ध शेख सलीम चिश्ती की दरगाह है जो किसके शिष्य थे? तो फतेहपुर सीकरी आगरा में शेख सलीम चिश्ती की जो दर, दरगाह है और हमें ये बताना है कि शेख सलीम चिश्ती जो थे ये किन के शिष्य थे? तो ये किन के शिष्य थे? ये हजरत शक्कर पीर बाबा के। यहाँ पे ये मिस्टेक है थोड़ी सी, हजरत शक्कर पीर बाबा के शिष्य थे शेख सलीम चिश्ती और इनकी जो दरगाह है वो फतेहपुर सीकरी आगरा में है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के बड़े साहबजादे पुत्र हजरत सैयद ख्वाजा फ़खरुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स फ़खरुद्दीन नाम से आप कंफ्यूज नहीं होंगे, फ़खरुद्दीन दो हैं। एक तो ये फ़खरुद्दीन चिश्ती हैं जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के बड़े बेटे हैं और दूसरे फ़खरुद्दीन जो हैं वो वो हैं जो कि इससे जुड़े हुए हैं, मतलब हम दूसरे उर्स वगैरह हैं इनसे संबंधित इम्पोर्टेंट हैं ये और उनसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है जिसको हम कहते हैं दाऊदी बोहरा समाज से जुड़े हुए हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चंस जुड़े रहते हैं। तो ये फ़खरुद्दीन अलग हैं जिनसे गलियाकोट का उर्स जुड़ा हुआ है और ये जो हैं ये इनके बेटे हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के। तो ये फ़खरुद्दीन चिश्ती की बात हो रही है और इनकी दरगाह के बारे में पूछा है कि वो कहाँ पर स्थित है, तो वो कहाँ पर है? सरवाड़ा अजमेर में। निर्माण के आधार पर राजस्थान की सबसे प्राचीन मस्जिद कौन सी है? तो निर्माण के आधार पर बताना है हमें सबसे प्राचीन मस्जिद तोपखाना मस्जिद। डॉक्टर किल हॉर्न ने कौन सी मस्जिद में बिसलदेव द्वारा रचित संस्कृत नाटक हरिकेली, मतलब हरिकेली जो बिसलदेव ने रचना की थी जिसकी, और सोमदेव ने जिस ललित की विग्रह ललित विग्रह राज, मतलब सोमदेव ने जो ललित विग्रह राज रचित।
की रचना की है कि कुछ अंश उत्कीर्ण पाए हैं, तो वो कहाँ पर पाए हैं, कौन सी मस्जिद में पाए हैं ये हरिकेली और ललित विग्रहराज के कुछ अंश, वो बताना है। तो ये कहाँ पर अंकित मिले हैं? ढाई दिन के झोंपड़े में, जो अजमेर में है। अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर भेंट भेजने वाले प्रथम मराठा सरदार कौन थे? तो प्रथम नज़र या भेंट भेजने वाले प्रथम मराठा सरदार जो थे वो राजा साहू, जो शिवाजी के पुत्र थे। निम्नलिखित में से कहाँ पर शेख अब्दुल अजीज मक्की की दरगाह स्थित है? तो शेख अब्दुल अजीज मक्की की जो दरगाह है वो बूंदी में है, केशोराय पाटन में। ढाई दिन का झोंपड़ा मस्जिद में प्रतिवर्ष किसका ढाई दिन का उर्स लगता है? मतलब ढाई दिन का झोंपड़ा इसे इसीलिए कहा जाता है इस मस्जिद को क्योंकि यहाँ पे ढाई दिन का उर्स लगता है, और कई लोग ऐसे भी कहते हैं कि ये ढाई दिन में बनकर तैयार हुआ था इसलिए कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे जो ढाई दिन का उर्स लगता है वो किसका लगता है? वो पंजाब शाह या फिर आप कह सकते हो मुस्लिम फ़कीर का उर्स लगता है। राजस्थान में लैला मजनू की मज़ार किस स्थान पर स्थित है? तो लैला मजनू की मज़ार बिंजोर श्री गंगानगर में। असुमेलित कौन सा है इसमें? तो गरीब नवाज उर्स, गरीब नवाज उर्स ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती बिल्कुल सही है। तारकीन का उर्स संत हम, हमीदुद्दीन नागौरी। ढाई दिन का उर्स संत पंजाब शाह पीर, ये तो अभी हमने किया था। गलियाकोट का उर्स हुसैन शक्कर बाबा पीर, जो ये नरड़ के पीर हैं उनके उर्स को गलियाकोट का उर्स नहीं कहते हैं। गलियाकोट का उर्स जो है वो वही है जो मैंने अभी बताया था कि फ़खरुद्दीन जो हैं, जो दाऊदी बोहरा समाज से जुड़े हुए हैं। राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा उर्स किस स्थान पर लगता है? तो पहला सबसे बड़ा उर्स तो हमें पता है अजमेर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जो उर्स है, गरीब नवाज उर्स, वो सब तो वो अजमेर में लगता है। और दूसरा सबसे बड़ा जो उर्स है वो नागौर में लगता है, जो संत हमीदुद्दीन नागौरी का, जिसको हम तारकीन का उर्स कहते हैं, वो दूसरा सबसे बड़ा उर्स है जो नागौर में लगता है। मर्दान शाह पीर की दरगाह कहाँ पर है? तो ये करौली में है। सुमेलित करना है, मकबरे और मस्जिद है एक तरफ और दूसरी तरफ स्थान है। तो ऊसा मस्जिद, ऊसा मंदिर या मस्जिद मैंने पहले भी करवाया था ये, तो ये बयाना में है, बयाना भरतपुर में है। ढाई दिन का झोंपड़ा हमें पता है अजमेर में है और एक मीनार मस्जिद जोधपुर में है और अलाउद्दीन मस्जिद ये जालोर में है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये ध्यान रखेंगे, इसमें ये सुमेलित करने वाले हर चीज़ इंपॉर्टेंट है चारों। राजस्थान की सबसे बड़ी दरगाह कौन सी है? तो सबसे बड़ी दरगाह जो है वो नरहड़ पीर बाबा की है, जो नरहड़ में है, झुंझुनू में है। मलिक शाह की दरगाह कहाँ स्थित है? तो मलिक शाह की दरगाह जालोर दुर्ग में है। जीवनी जो है, किसकी जीवनी होलोग्राफी के लेखक मिर्जा वहीमुद्दीन बेग ने के शब्दों में किस दरगाह को कौमी एकता का सदाबहार चरचश्मा कहा है?
तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं उनकी जो बायोग्राफी है उसका नाम होली बायोग्राफी है और उनके लेखक मिर्जा वहीउद्दीन बेग ने कहा है कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ये कौमी एकता का सदाबहार चरचश्मा है। ख्वाजा गरीब नवाज का उर्स लगता है कब से कब तक लगता है? एक रजब से छः रजब तक। भूरे खां की मज़ार कहाँ है? तो भूरे खां की मज़ार जोधपुर में है। अजमेर स्थित ख्वाजा साहब की दरगाह में स्थित बड़ी देग किस मुगल सम्राट द्वारा भेंट की गई? तो ये अभी हमने स्टार्टिंग में ही देखा था कि वो छोटी देग जहांगीर ने और बड़ी देग अकबर ने दी थी और भेंट की थी और अकबर ने पंद्रह सौ सड़सठ मतलब 1567 में भेंट की थी। राजस्थान में सैयद बादशाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये है शिवगंज सिरोही में। सुमेलित करना है, एक तरफ मकबरा दरगाह, दूसरी तरफ स्थान। गजरा का मकबरा, तो गजरा का मकबरा कहाँ पर है? धौलपुर में। गजरा का मकबरा धौलपुर में है। तना पीर की जो दरगाह है वो मंडोर जोधपुर में है। नवाब दौलत खां का मकबरा फतेहपुर सीकर में है और दीवान शाह की जो दरगाह है वो कपासन चित्तौड़गढ़ में है। तो एक बार और देख लेते हैं, गजरा का मकबरा धौलपुर में है, तना पीर की दरगाह मंडोर जोधपुर में है, नवाब दौलत खां का मकबरा फतेहपुर सीकर में है और दीवान शाह की दरगाह कपासन चित्तौड़गढ़ में है। तारागढ़ दुर्ग अजमेर में किस संत की दरगाह है? तो वो देखा था हमने अभी, मीरान साहब की दरगाह और घोड़े की मज़ार है वहाँ पे। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ किसके साथ भारत आए थे? तो वो आए थे मोहम्मद गोरी के साथ। और ढाई दिन के झोंपड़े से पहले वहाँ पर क्या था? तो ये हमने देखा था कि सुल्तान गोरी ने तुड़वा कर ढाई दिन का झोंपड़ा बनाया बनवाया था। तो किसे तुड़वा कर बनवाया था? तो संस्कृत पाठशाला को। फिरोजा का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये जालोर में है। भारत में कादरिया संप्रदाय की सबसे बड़ी दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो वो है नागौर में। राजस्थान में नवाब रुहेल खां का मकबरा कहाँ पर है? तो वो है झुंझुनू में। बांगड़ के धणे के नाम से किसे पुकारा जाता है? तो बांगड़ क्षेत्र कौन सा होता है? शेखावाटी वाला। और बांगड़ के धणे के नाम से किसे पुकारा जाता है? तो झुंझुनू में क्या स्थित है? तो नरहड़ पीर बाबा को, जिसे शक्कर पीर बाबा भी कहते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह को की सबसे पुरानी इमारत कौन सी है? तो सबसे पुराना है वहाँ का बुलंद दरवाज़ा। नेहर खां की मीनार कहाँ पर स्थित है? तो ये कोटा में है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ पर कृष्ण जन्माष्टमी पर लगने वाला मेला हिंदू मुस्लिम सद्भाव का प्रतीक है? तो ये नरड़ के पीर मतलब शक्कर बाबा पीर की दरगाह में लगता है, जन्माष्टमी को लगता है यहाँ पर मेला और हिंदू मुस्लिम संप्रदाय का सद्भाव का प्रतीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शेरशाह सूरी की मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो शेरशाह सूरी की मस्जिद जो है वो जोधपुर में स्थित है।
ये भी इंपॉर्टेंट है। चल फिर शाह की दरगाह राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? तो ये चित्तौड़गढ़ में है, ये आया हुआ क्वेश्चन है। राजस्थान में रजिया सुल्तान का मकबरा कहाँ पर है? तो ये टोंक में है। असंगत विकल्प चुनना है इनमें से। पीर दुले, ये, ये वाला ल नहीं है, पीर दुले शाह की दरगाह कहाँ पर है? केरला, जो कि पाली में है, बिल्कुल सही है। मस्तान बाबा की दरगाह सोजत पाली में है, बिल्कुल सही है। कमरुद्दीन शाह की दरगाह झुंझुनू, बिल्कुल सही है। सफदरगंज मीनार अजमेर में, ये असंगत है क्योंकि ये अलवर में है, अजमेर में नहीं है। जेठा मुठा पीर शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये मंडरायल, सॉरी गजनेर बीकानेर में है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, गजनेर में है, बीकानेर में। और ढाई दिन का झोपड़ा मस्जिद का निर्माण किस शासक द्वारा करवाया गया? तो ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। मर्दान शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? ये वापस से रिपीट हुआ है, तो ये मंडरायल करौली में है। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के बचपन का नाम क्या था? तो ये था खुरासन, उनका नाम था। सुमेलित करना है मस्जिद मकबरों को उनके स्थान से, तो पहला है फतेहगंज गुम्बदिया मस्जिद, तो ये अलवर में है। अकबर की मस्जिद तो ये आमेर जयपुर में है। नालीसर मस्जिद ये है सांभर जयपुर में। और गुलाब खां का मकबरा ये जोधपुर में है, ये अजमेर यहाँ पे कट है, जोधपुर में है गुलाब खां का, गुलाम खां का मकबरा। राजस्थान में दाऊदी बोहरा संप्रदाय का सबसे बड़ा उर्स कहाँ पर लगता है? तो ये मैंने बताया था कि ये डूंगरपुर में लगता है, गलियाकोट डूंगरपुर में लगता है। दाऊदी बोहरा संप्रदाय का फखरुद्दीन जिससे संबंधित है। अजमेर के ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के शिष्य कौन थे? तो सॉरी, चिश्ती के शिष्य कौन थे ये बताना है, तो शेख हमीदुद्दीन नागौरी, और जिनका नागौर में उर्स लगता है तारकिन का उर्स, ये शेख हमीदुद्दीन नागौरी, ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के शिष्य थे। और सिखों का प्रसिद्ध बुढ़ा जोड़ जो है गुरुद्वारा वो किस जिले में स्थित है? तो ये बताना है, श्री गंगानगर में है ये। कादरिया संप्रदाय की सबसे बड़ी दरगाह कौन सी है? तो ये सबसे बड़ी जो दरगाह है वो सैफुद्दीन अब्दुल वहाब की है, जिसे बड़े पीर की दरगाह भी कहते हैं। राज्य की किस दरगाह में जात देने से पागल रोगी ठीक हो जाते हैं? तो ये भी मैंने बताया था कि वहाँ पे एक आयताकार स्थान बना हुआ है जहाँ पे मिट्टी है, उस मिट्टी को रगड़ने से, हाथ पैरों पे रगड़ने से पागलपन सही हो जाता है। तो पागल रोगी कहाँ पर सही हो जाता है? तो वो नरड़ पीर की दरगाह में।
मुसलमान संत अब्दुल्ला पीर का मकबरा कहाँ पर है? तो मुसलमान संत अब्दुल्ला पीर का मकबरा भगवानपुरा बांसवाड़ा में है। राजस्थान में खुदा बख्श बाबा की दरगाह कहाँ पर है? तो यह आया हुआ क्वेश्चन है, तो ये पाली में है, सादड़ी पाली में। हजरत शेख शाह या जमाल बाबा की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये है दौसा में। ख्वाजा साहिब की दरगाह के बुलंद दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो बुलंद जो सबसे पुरानी इमारत है बुलंद दरवाजा ख्वाजा साहिब की दरगाह में, तो ये बनवाया था महमूद गयासुद्दीन खिलजी ने। भारत का मक्का किस जिले को कहा जाता है? तो भारत का मक्का अजमेर को कहा जाता है, क्योंकि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की वजह से यहाँ पे बहुत सारे श्रद्धालु आते हैं। एक तरफ मकबरे हैं और दूसरी तरफ स्थान है। कई बार पूछ लिए जाते हैं, जैसे शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पर है? तो शेरशाह का मकबरा है सासाराम बिहार में। औरंगजेब का दौलताबाद औरंगा या फिर आप औरंगाबाद भी कह सकते हो। जहांगीर का जो है वो लाहौर में है और बहादुर शाह जफर का रंगून में है। मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में भारत आए थे? तो ये ग्यारह सौ इक्यानवे में आए थे पृथ्वीराज चौहान के समय में। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में जामा मस्जिद का निर्माण किस मुगल शासक द्वारा करवाया गया? तो ये शाहजहां द्वारा करवाया गया। तो यहाँ पे देखो हम तीन क्वेश्चन एक जगह पे ही कर लेते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में बड़ी देग अकबर ने दी थी, छोटी देग जो थी वो जहांगीर ने भेंट की थी, और जो जामा मस्जिद है यहाँ पर वो शाहजहां ने बनवाई थी। राजस्थान में सबसे बड़ी मस्जिद शाहबाद मस्जिद का निर्माण मुक्तामन ने कहाँ पर करवाया? तो ये कहाँ पर करवाया? बारां में। सही युग्म है। नौगजा पीर की मजार चित्तौड़गढ़ दुर्ग, बिल्कुल सही है। ईदगाह मस्जिद जयपुर, बिल्कुल सही। अब्दुल पीर की मजार बांसवाड़ा, बिल्कुल सही। तो उपयुक्त सभी सभी। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की एक खूबसूरत इमारत संगमरमर की शाहजहानी मस्जिद है, उसे क्या कहते हैं? उसे जुमा मस्जिद कहते हैं। राजस्थान में सिखों का सबसे बड़ा मेला किस स्थान पर लगता है? तो राजस्थान में सिखों का सबसे बड़ा मेला साहवा चूरू में लगता है। ढाई दिन के झोंपड़े के बारे में ये किसने कहा? भारत में कोई इमारत न तो ऐतिहासिक दृष्टि से और न ही पुरातात्विक दृष्टि से इतनी संरक्षित है। ये बात एक कनिंघम ने कही। सुमेलित करना है मस्जिद मकबरों को उनके स्थान से। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो ये वापस से रिपीट हुआ है और आपको पता होगा, बहुत ही इजी है, अजमेर में। गुलाम खां का मकबरा जोधपुर में। गुलाब खां अलग है और संत गुलाम खां अलग है, तो दोनों ही मकबरे वैसे जोधपुर में हैं। संत फखरुद्दीन की जो दरगाह है वो गलियाकोट डूंगरपुर में है, ये भी हम कर चुके हैं। और गुलाम कलंदर का मकबरा ये भी जोधपुर में है। निम्नलिखित में से किस दरगाह को कांठल का ताजमहल कहा जाता है? तो कांठल की दरगाह या कांठल का ताजमहल के नाम से काकाजी पीर की दरगाह है जो कि प्रतापगढ़ में है।
शेख हिमायुद्दीन सोख्ता ख्वाजा साहब का के जो पुत्र हैं कि मज़ार कहाँ पर स्थित है? तो शेख हुमायूद्दीन सोख्ता की जो मज़ार है वो कहाँ पर स्थित है? वो सांबर जयपुर में है। राजस्थान की पहली मस्जिद जिसे सोलह खम्भों का महल भी कहा जाता है वो है ढाई दिन का झोंपड़ा। ख्वाजा साहब के गुरु कौन थे? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के जो गुरु थे उनका नाम था हजरत Sheikh Usman Haruni. Third option is correct. Begum Dala का निर्माण किसने करवाया? ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में है बेगम दाला, बेगमी दाला सॉरी। इसका निर्माण जहाँ आरा ने करवाया था और जहाँ आरा जो कि शाहजहाँ की बेटी थी। राजस्थान में बीवी जरीना का मकबरा कहाँ स्थित है? तो वो धौलपुर में स्थित है और बीवी का मकबरा अजमेर में है। तो थोड़ा सा डिफरेंस याद रखेंगे, बीवी का मकबरा और बीवी जरीना का मकबरा दोनों अलग अलग हैं। पीर हाजी निजामुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो ये फतेहपुर सीकर में है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के किस सुल्तान ने किसे सुल्तान तारकिन का मतलब सन्यासियों का सुल्तान की उपाधि से नवाजा था? तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किसे सन्यासियों का सुल्तान कहा था? तो वो शेख हमीदुद्दीन नागौरी को। अब्दुल खां, अब्दुल्ला खां का मकबरा है बीवी का मकबरा, जो अभी मैं बता रही थी कि बीवी का मकबरा अजमेर में है और बीवी जरीना का मकबरा जो है वो धौलपुर में है। मकबरे को उनके स्थान से मैच करना है। शाहजहाँ का मकबरा जो है वो आगरा में है, बाबर का काबुल में है, अकबर का सिकंदरा उत्तर प्रदेश में है और हुमायूं का दिल्ली में है। तो ये सारे सुमेलित हैं। भीलवाड़ा का गौरी परिवार किस उर्स का उद्घाटन करता है? तो वो कौन से उर्स का उद्घाटन करता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के उर्स का। नागौर में किस सूफी संत की मज़ार स्थित है? तो ये हम सब जानते हैं, जिसको नागौरी भी जिनके नाम के आगे लगता है, तो शेख हमीदुद्दीन नागौरी की मज़ार है। राजस्थान में अलाउद्दीन आलम साहब का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये तिजारा में है। सुमेलित करना है दरगाह जो भी है या मज़ार है उसको उनके स्थान से। तो जैसे कबीर शाह की जो दरगाह है वो कहाँ पर है? करौली में। कैसे कबीर शाह, कैसे करौली। पीर सदरुद्दीन की जो दरगाह है वो रणथंभौर दुर्ग में है और मजनू की मज़ार श्री गंगानगर में है और शाह पीर की मज़ार जालोर में है। अगला क्वेश्चन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में जामा मस्जिद का निर्माण किस मुगल शासक द्वारा करवाया गया? तो ये शाहजहां द्वारा करवाया गया। ये क्वेश्चन वापस से रिपीट हुआ है। सैयद फखरुद्दीन की दरगाह किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो ये माही नदी के किनारे पर स्थित है। संत हजरत शक्कर पीर बाबा की दरगाह में प्रवेश करने के लिए किन दरवाजों से होकर गुजरना पड़ता है? तो संत जिसे कहते हैं कि नरहड़ के पीर, वहाँ पर कौन से दरवाजों से होकर गुजरना पड़ता है?
तो बुलंद दरवाज़ा, बसेती दरवाज़ा, बगली दरवाज़ा, वहाँ पे तीन दरवाजे हैं तो उपयुक्त सभी इन तीनों दरवाज़ों से होकर गुजरना पड़ता है। नवाब रुहेल खां का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये झुंझुनू में है, ये भी रिपीट हुआ है। मुगल बादशाह आजम शाह ने अपनी माँ दिलरस बानो बेगम राबिया उद दौरानी जिसे कहा जाता है कि याद में कौन सा मकबरा बनवाया? तो बीवी जरीना का मकबरा। और जो अभी हमने देखा था बीवी जरीना का मकबरा कहाँ पर स्थित है? धौलपुर में। तो ये मुगल बादशाह आजम शाह ने बनवाया था अपनी माँ की याद में। गुल्लर कालोदान की मज़ार कहाँ पर स्थित है? तो गुल्लर कालोदान की जो मज़ार है वो जोधपुर में स्थित है। नेहर खां की मीनार कहाँ पर स्थित है? तो ये है कोटा में। कांठल की दरगाह या फिर कांठल का ताजमहल, जैसा कि अभी बताया था थोड़ी देर पहले आ, किस मस्जिद को जाना जाता है? तो वो काका जी की दरगाह है जो प्रतापगढ़ में है, कांठल क्षेत्र। नोकजा पीर की मज़ार या धाइबा पीर की दरगाह कहाँ पर स्थित है? ये दोनों, तो ये दोनों चित्तौड़गढ़ में हैं। और निहाल टावर या घंटाघर कहाँ पर स्थित है? तो ये धौलपुर में है। अगला क्वेश्चन है, मर्दान शाह की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो मर्दान शाह की जो दरगाह है ये करौली में है। गजरा का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये धौलपुर में स्थित है गजरा का मकबरा। सबसे विशाल गुम्बद तिजारा कहाँ पर स्थित है? तो ये अलवर में है, सबसे विशाल गुम्बद तिजारा गुम्बद। नूरानी मस्जिद कहाँ पर स्थित है? तो नूरानी मस्जिद जयपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, नवाब दौलत खां का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये फतेहपुर सीकर में है। गमता गाजी की मीनार कहाँ पर स्थित है? तो ये जोधपुर में स्थित है। बाड़िया दरगाह कहाँ पर स्थित है? आसिंद भीलवाड़ा में। नेहर खां की मीनार कोटा में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा चोटीला पीर, चोटीला पीर दुले शाह की मीनार कहाँ स्थित है? तो चोटीला पीर दुले शाह की जो मीनार है ये पाली में है, केरला रेलवे स्टेशन। लोधी मीनार स्थित है, लोधी मीनार कहाँ स्थित है? बयाना भरतपुर। नेक नाम बाबा की दरगाह किस जिले में स्थित है? तो ये है बारां में। तो ये हमारे सौ क्वेश्चंस की टेस्ट सीरीज थी जो होप आपको पसंद आई होगी, क्योंकि अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा है और कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं राजस्थान का तो उसमें आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। और आपके कितने क्वेश्चंस इसमें से करेक्ट हुए वो भी हमें बताइएगा। Hope you like it. If you like it please hit the thumbs up button. Please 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 subscribe the channel. Put your views and suggestion in comment box. So thank you.